स्वागत है आपका इन्फरा गाइड में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं भारत के नव निर्मित परलेमेंट बिल्डिंग के बारे में जिसका की निर्मान कारिया पूरा हो चुका है और इस नए परलेमेंट बिल्डिंग का उदगाटन हमारे देश के प्रधान मंतरी शिरी नरेंद्र मोदी द्वारा 28 मई 2023 को होने जा रहा है हमारे देश के नए संसत भवन का निर्मान सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंतरगत किया गया है और यह निव परलेमेंट बिल्डिंग आत्म निर्भर भारत का प्रतीक बन चुका है क्यूंकि वर्तमान में जो हमारा पूराना संसत भवन है वो लगबग 96 वर्ष से पूराना हो चुका है और पूराने संसत भवन का निर्मान अंग्रेजो द्वारा किया गया था जिसका निर्मान काडिया 1921 में शुरू किया गया था और पूराना संसत भवन 1927 में पूरी तरह से बनक तो लगभग 100 साल पूरानी बिल्डिंग होने के कारण पूराने संसतभवन की अवस्था भी काफी जरजर हो चुकी है और आज नहीं तो कल हमारे देश में नए संसतभवन का निर्मान होना ही था और इस बात को कोई भी नकार नहीं सकता है तो लिजिए हमारे नए इंडिया का नया संसतभवन अब पूरी तरह से बनकर तयार हो चुका है आपको बताद की नए संसतभवन के निर्मान की अधारशीला प्रधानमंत्री शिरी नरेंद्र मोधी द्वारा 10 दिसंबर 2020 को रखी गई थी और धाई वर्षों के अंदर नए स रीडेवलाप्मेंट प्रोजेक्ट के अंतरगत किया गया है तो न्यू पार्लियमेंट बिल्डिंग के ऊपर बात करने के पहले सबसे पहले सेंट्रल विस्टा रीडेवलाप्मेंट प्रोजेक्ट के बारे में संचिप्ति में बात करते हैं सेंट्रल विस्टा पडियोजन के लिए New Residence Building, नया PMO Building, Central Conference Center, नया वानिज्य भवन, इत्यादी कई भवनों का निर्मान कार्य किया जा रहा है। Central Vista परियोजना का निर्मान भारत की राजधानी नई दिल्ली में किया जा रहा है। आपको बता दे की पूरे Central Vista का परिसर मदर ट्रेसा क्रिसेंट से राष्ट पती भवन, करतब्य पत, इंडिया गेट, नैशनल वर मेमोरियल होते हुए मथुरा मार्ग तक फैला हुआ है। और इसकी कुल लंबाई लगभक 4.8 किलो मिटर है। और इसमें से Central Vista Redevelopment परियोजना के अंतरगत राष्ट पती भवन से इंडिया गेट तक 3.2 किलो मिटर लंबे परिसर का री डिवलाप्मेंट किया जा रहा है। Central Vista Redevelopment परियोजना Ministry of Housing and Urban Affairs जो की Government of India का पार्ट है इसके अंतरगत आता है। Central Vista Redevelopment परियोजना के अंतरगत राष्ट पती भवन, इंडिया गेट, नेशनल वर मेमोडियल, हैदराबाद हाउस, रेल भवन, वायू भवन, इत्यादी इन बिल्डिंग्स में कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा और इनको जेओं का तेओं छोड़ दिया जाएगा। और North Block जहां अभी ग्रिह मंत्राले, वित मंत्राले, Central Board of Direct Taxes यह सभी भवन है और South Block जहां वर्तमान में PMO, रक्षा मंत्राले, विदेश मंत्राले, Cabinet Secretariat, National Security Council यह सभी भवन हैं तो इन दोनों North Block और South Block को National Museum में बदला जाएगा और पुराने संसच की वर्तमान बिल्डिंग को अर्केलोजिकल हेरिटेज में बदला जाएगा, Central Vista Redevelopment पडियोजना के अंतरगत, New Central Secretariat का निर्मान किया जा रहा है, जिसमें भारत सरकार के सभी मंत्राले और कार्याले को शिफ्ट किया जाएगा, पडियोजना के अंतरगत, क्रिशी भवन, सास्त्री भवन, IGNCA, उद्यो इन सभी भवनों को गिराया जाएगा, और इनके अस्थान पर Central Secretariat की 10 नई बिल्डिंग्स का निर्मान किया जाएगा, आपको बतादे की Central Vista Redevelopment पडियोजना के अंतरगत, 44 निव बिल्डिंग्स का निर्मान कार्या किया जाना है, और वर्तमान में इस पडियोजना के अंत प्रधानमंत्री शिरी नरेंद्र मोदी द्वारा 8 सितंबर 2022 को किया गया, और अब निव पार्लियमेंट बिल्डिंग का भी निर्मान कार्या पूरा हो चुका है, और इसका उद्गातन प्रधानमंत्री शिरी नरेंद्र मोदी द्वारा 28 मई 2023 को होने जा रहा है, पूरे Central V परियोजना के निर्मान में लगभग 13,500 करोड उपे खर्च किया जा रहा है, और उमीद है कि 2026 तक Central Vista परियोजना पूरी तरह से बनकर तयार हो जाएगा, तो अब बात करते हैं इसी Central Vista परियोजना के अंतरगत बनाए गए निव पार्लियमेंट बिल्डिंग के बारे मे इस निव पार्लियमेंट बिल्डिंग का निर्मान कारिय संसद मार्ग प्लोट नंबर 118 में किया गया है, इस नए संसद भवन का अकार त्रिकोणिये है, और यह हमारे देश के पुराने संसद भवन से लगभग 3 गुना बड़ा है, नए संसद भवन का बिल्ट अप एरिय लगभग 96 वर्ट पुरानी हो चुकी है, इसके साथ ही हाउस मेंबर और उनके स्टाफ के लिए वर्तमान में पुराने संसद भवन में जगह भी अप्रयाप्त है, और हमारे देश के फ्यूचर के लोगसभा स्ट्रक्चर्स को देखते हुए वर्तमान का पुराना संसद फ्यूचर के नंबर उफ MPs को एकमोडेट करने में असक्षम साबित होगा, तो इन ही सभी कारणों को ध्यान में रखते हुए नए संसद भवन का निर्मान कार्य किया गया है, नए संसद भवन में 888 लोगसभा चेमबर सीट्स और 384 राज्यसभा चेमबर सीट्स की विवस की जा सकती है, और थात नए संसद भवन में 1224 मेंबर उफ पारलेमेंट्स यानि MPs के बैठने की विवस्था की जा सकती है, आपको बता दे कि वरतमान में हमारी देश के पुराने पारलेमेंट में 543 मेंबर उफ पारलेमेंट्स और 245 राज्यसभा चेमबर सीट्स की विव करनना के अनुसार 2026 में उमीद है कि मेंबर आफ पारलेमेंट्स की सीट्स को बढ़ा कर 848 किया जा सकता है यानि कि जबकी 2029 का लोगसभा चुनाव 848 सीटों पर लड़ा जा सकता है जबकी 2024 का लोगसभा चुनाव 543 सीटों पर लड़ा जाएगा नए संसत्भावन की उंचाई लगभग 50 मीटर होगी और इस बिल्डिंग में एक साथ लगभग 9500 लोग काम कर सकते हैं नए संसत्भावन के अंतरगत state of the art constitutional hall का निर्मान किया गया है इसके साथ ही इस बिल्डिंग के सभी offices secure, efficient और latest communication technology द्वारा equipped है नए संसत्भावन के अंतरगत विशालकाय committee room का निर्मान किया गया है जो की latest audio visual system द्वारा equipped है इस building के अंतरगत विशालकाय library का निर्मान किया गया है इस भावन के अंतरगत council of ministers के लिए 92 rooms का भी निर्मान किया गया है हमारे देश का नया संसत्भावन एक platinum rated green building है इस नय संसत्भावन में एतिहासिक सेंगोल को भी अस्थापित किया जाएगा सेंगोल को सत्ता के हस्तांतरण के प्रतीक के रूप में जाना जाता है और इसका इतिहास चोला समराजियों से जुरा हुआ है और जब हमारा देश 1947 में आजाद हुआ था तब Lord Mountbatton द्वारा हमारे देश के पहले प्रधान मंतरी पंडित जौहलल नहरू को transfer of power के रूप में यह सेंगोल सौपा गिया था हमारे देश का नया संसत भवन भुकंप रोधी होगा और लगभग आठ की तीवरता वाले भुकंप को असानी से जहल सकेगा आपको बता देकी नय संसत भवन के डिजैन को आर्किटेक्ट बीमल पतेल द्वारा डिजैन किया गया है और इसका निर्मान नो सो चोहत्तर करोड से लेकर बारा सो पचास करोड के बीच में लागत आई है तो आज के वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले मिलते हैं अगली वीडियो में जैहिंद बंदे मातरम